हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने L G W तीस प्लस एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है status bar को कस्टमाइज कैसे कर सकते हैं और इसे रीसेट भी कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में status bar को ओपन करना है, ठीक है। status bar ये आपका होता है जिसमें आपका वाईफाई आइकन, ब्लूटूथ आइकन, ये सभी आइकन होते हैं आपके, ठीक है। status bar में आपको लेफ्ट साइड पे ये पेंसिल का ऑप्शन दिखाई देता है, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपका status bar full page open हो जाएगा। status bar में आपको नीचे की साइड में काफ़ी सारे आइकन आपको दिखाई देते हैं जो कि आपके status bar में आपको शो नहीं होते हैं, ठीक है। इन सभी आइकन को आप जो है अपने status bar में ऐड कर सकते हैं। कैसे? जैसे कैलकुलेटर का आइकन है, कैलकुलेटर का आइकन को आप उंगली से दबा के रखिए, ठीक है, इस तरीके से ऊपर लेकर जाइए इसको, ठीक है। और यहाँ पर आपको इसे पुट कर देना है कहीं पर भी, ठीक है, पुट करना है। और पुट कहाँ पे करना है, ये जो होल्ड एंड ड्रैग लिखा हुआ है ना, होल्ड एंड ड्रैग, इसके ऊपर वाली कैटेगरी में आपको कहीं पर भी पुट करना है। तो आपका है ना ये status bar में आपका आइकन ऐड हो जाएगा, ठीक है, और इसका आप यूज़ कर पाएंगे। अब इसी तरीके से आप जो है किसी भी आइकन को आप हाइड कर सकते हैं अपने status bar से, यानी कि status bar से आप किसी भी आइकन को हटा सकते हैं। जैसे ये ब्लूटूथ का आइकन मैं उंगली से दबा के रख सकता हूँ, ठीक है, दबा के रखना है और इसे नीचे लाना है घसीटते हुए, और यहाँ पर आपको रख देना है। कहाँ पे रखना है आपको, ये जो होल्ड एंड ड्रैग लिखा हुआ है ना, होल्ड एंड ड्रैग, इसके नीचे वाली कैटेगरी में आपको रखना है, ठीक है। तो आपका ये ब्लूटूथ का आइकन आपके status bar से ये देखिए हाइड हो जाता है, यानी कि हट जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये status bar को कस्टमाइज कर सकते हैं, एक आइकन को दूसरी जगह पे रख सकते हैं। अब ये बारी आती है आपके status bar को रीसेट करने की। ये आप थ्री डॉट का ऑप्शन देख रहे हैं ना, सबसे ऊपर थ्री डॉट, इसे सिलेक्ट करना है तो ये रीसेट का पेज ओपन होगा, इसे रीसेट पे सिलेक्ट करना है तो आपका status bar रीसेट हो जाएगा। यहाँ पर आपका पूरा मोबाइल फ़ोन रीसेट नहीं होगा, सिर्फ आपका status bar रीसेट होगा। और status bar रीसेट होने से होता है क्या है, आपका मोबाइल फ़ोन की जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अकॉर्डिंग आपका दोबारा से status bar सेट हो जाता है, ठीक है। जो आइकन देखिए अपनी जगह पे होने चाहिए वो अपनी जगह पे चले जाते हैं। जैसे ब्लूटूथ का आइकन ऊपर चला गया और कैलकुलेटर का आइकन फिर से नीचे आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने status bar को कस्टमाइज कर सकते हैं और इसे रीसेट कर सकते हैं, ठीक है।